एक डॉक्टर साहब अपने हॉस्पिटल में दौड़े चले आ रहे थे, जितनी तेज चल सकते थे भागे चले आ रहे थे। ऑपरेशन थिएटर वाली लॉबी में आए तो उन्हें पाँच छह लोगों ने घेर लिया और सुनाने लगे कि हॉस्पिटल खोल लिया है, अपने आप को क्या समझते हो, अब आ रहे हो, हम इतनी देर से इंतजार कर रहे हैं, आपको कोई चिंता नहीं है हमारी, हमारा बच्चा ऑपरेशन थिएटर में है, अब आ रहे हो आप। डॉक्टर साहब ने कहा, आप मुझे जाने दीजिए, मुझे अपना काम करने दीजिए। वो लोग सुनाए जा रहे थे कि डॉक्टर साहब, अगर आपका बेटा होता तो भी आप ऐसे ही लेट आते क्या? इन सब बातों पर डॉक्टर साहब ने कोई रिएक्ट नहीं किया और दौड़े चले गए ऑपरेशन थिएटर में। दो घंटे तक ऑपरेशन चला और उसके बाद जब बाहर आ निकले तो वापस पाँच छह लोगों ने घेर लिया और पूछा कि क्या हुआ, तो डॉक्टर साहब ने कहा कि बच्चा एकदम ठीक है, चिंता की कोई बात नहीं है। और डॉक्टर साहब जा रहे थे तभी लोगों ने पूछा कि कब तक डिस्चार्ज होगा और रिकवर होने में कितना टाइम लगेगा, तो डॉक्टर ने कहा कि ये सब आप नर्स से पूछ लीजिएगा और मुझे जाने दीजिए। और जिस स्पीड से आए थे उससे दोगुनी स्पीड से निकल गए और सबको लगा कि ऐसे घमंडी डॉक्टर आज तक नहीं देखा है। कुछ देर बाद वह नर्स आई तो लोगों ने पूछा कि डॉक्टर साहब इतने घमंडी और अहंकारी क्यों हैं? तभी नर्स ने रुआसी होकर बोला कि आप लोग ऐसा ना बोले, डॉक्टर साहब बहुत अच्छे हैं, आप लोगों को शायद पता नहीं है कि आज सुबह एक रोड एक्सीडेंट में इनके बेटे की मृत्यु हो गई, लेकिन फिर भी जब हमने कॉल किया कि कोई पेशेंट आया है ऑपरेशन के लिए तो हमें लगा कि डॉक्टर साहब मना कर देंगे, लेकिन डॉक्टर साहब ने बोला कि आप ऑपरेशन की तैयारी करो, मैं आ रहा हूँ। और बिना देरी के वे दौड़े चले आए और ऑपरेशन थिएटर में गए और आपके बच्चे का ऑपरेशन कर दिया, वो ठीक हो जाएगा, आप चिंता मत कीजिए। और डॉ-, वापस डॉक्टर साहब दौड़ के गए क्योंकि संध्या होने को आई है और डॉक्टर साहब को अपने बेटे का अंतिम संस्कार करना है। छोटी सी कहानी यह बताती है कि हम बिना किसी की सिचुएशन को समझे हम रिएक्ट कर देते हैं, हम परिस्थिति को समझते नहीं हैं और अपनी बात थोप देते हैं और बाद में जब हमें सच्चाई का पता चलता है तो हमें अपने आप को शर्मिंदा महसूस होता है। इसलिए जीवन में कभी भी किसी की सिचुएशन को जाने बगैर किसी के ऊपर टीका टिप्पणी नहीं करना चाहिए। आप जीवन में अच्छा बनिए, बेहतर बनिए और बेहतरीन बनने का प्रयास कीजिए और कुछ ऐसा करें कि दुनिया आपके जैसा करने का सोचे। दोस्तों, अगर आपको यह motivational story पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक और शेयर करें एवं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं।